पूर्व वितमंत्री पी चितमरम के बेटे कार्ती चितमरम आयनेक्स मीडिया मामले को लेकर सुप्रीम कोट पहुँच गए हैं कार्ती ने इस मामले में ED के समन के खिलाफ याचिका दाया की याचिका में कार्ती की ओर से कहा गया है कि ED और CBI ने इस मामले में अभी तक उनसे जो भी पूछताच की है वह मामला FIR में दर्जी नहीं है इस मामले की सुनवाई मंगलवार को हो सकती है कार्ती पाच दिन की रिमान पर है उनकी रिमान छे मार्च को पूरी हो रही है रविवार को CBI ने कार्ती चितमरम और INX कमपणी की मालिक इंदराणी मुखरजी को आमने सामने बेठा कर पूछताच की थी जानकारी के मुताबिक इस पूछताच में इंदराणी ने CBI अधिकारियों की पूछताच में कार्ती पर लगया आरोपो को धोराया उन्होंने कहा कि वह और उनके पती पीटर मुखरजी तातकालिन वितिमंत्री पीचितमरन के कहने पर कार्ती से मिले थे हाला कि कार्ती ने इन आरोपो से इंकार किया इंदराणी ने यहाँ भी कहा कि उनकी कमपणी INX मीडिया ने चेस मेनेजमेंट सर्विसेस प्राइविट लिम्टेंड के साथ एक दील की थी पैसो का भुखदान एडवांटेज स्ट्रेटीजिक कंसल्टिंग प्राइविट लिम्टेंड को किया गया था कार्ति की इस management company में मारे गए छापे से बरामद हुई 10 लाक रुपए की रसीदे दिखाई गई तो उन्होंने कहा कि वह company की रोजमर्रा की गती वीडियों में शामिल होते थे गर्तलब है कि यह मामला 2007 में पीची तमरान के वित्रमंत्री रहने के दौरान आई एनेक्स मीडिया के 305 करोड रुपए विदेशी फंड हासिल करने से जुड़ा है आरोप है कि आई एनेक्स मीडिया ने foreign investment promotion board clearance हासिल करने में अन्यमित्ता बढ़ती थी आरोप है कीकार्ति की कमपनी को या फंड दिलवाने के लिए 10 लाक रुपए मिले थे कि रंगों में है प्यारी की बोली मैं राम पन्चाय कुम रेली सुख भई कवर क्रास कांडी करतला दिला कुर्बा ये होली मिलन समारुखा ये इसका बला और तरब से भाई वहिमी होली मिलन से हार्दिक वधाई की सुख कामना है दूल थे तु कि लाई पर दूल के लिए प्रेश्वापनाने की बिलन से खला थान्चा।